RajasthanBudget 2024 में किसानों को बड़ा तोहफा, जल्द शुरू होगी गोपाल क्रेडिट कार्ड स्कीम। राजस्थान की उपमुख्यमंत्री और वित्त मंत्री दीया कुमारी ने विधानसभा में अंतरिम बजट पेश किया। उन्होंने बजट सत्र के दौरान किसानों के लिए बड़ी घोषणा की। उन्होंने कहा कि प्रदेश में गोपाल क्रेडिट कार्ड स्कीम शुरू होगी, जिसके तहत 5 लाख गोपालकों को कर्ज दिया जाएगा। किसानों को अत्यधिक संबल देने की दृष्टि से राजस्थान एग्रीकल्चर इंफ्रा मिशन की शुरुआत की गई है, जिसके तहत प्रारंभ में 2000 करोड़ रुपए का प्रावधान की घोषणा की गई है। इसके अंतर्गत 20,000 फ्रॉम पॉन्ड्स, 10,000 किमी सिंचाई पाइपलाइंस, 50,000 किसानों के लिए तारबंदी कार्य करवाए जाएंगे। वहीं उप मुख्यमंत्री दीया कुमारी ने कहा कि ग्रामीण अंचल में रहने वाला परिवार डेयरी उत्पादन पर भी निर्भर है। हमारी सरकार गोवंश संरक्षण के साथ ही इस कार्य से जुड़े परिवारों को सहायता देने के लिए सभी आवश्यक कदम उठाएगी। इसलिए किसानों को उपकरण खरीदने के लिए 1 लाख रुपए तक का short term loan Gopal credit card से मिलेगा। उन्होंने आगे कहा कि इस योजना के प्रथम चरण में 5 लाख परिवारों को ऋण उपलब्ध कराए जाएंगे और साथ ही इस योजना पर अगले साल 150 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। बजट में ये बातें भी की गई शामिल। अंतरिम बजट में विधानसभा क्षेत्र में स्कूलों, कॉलेजों, अस्पतालों की स्थापना, उन्नयन के लिए 1000 करोड़ रुपए आवंटित करने का प्रस्ताव किया गया। इसके अलावा रोडवेज बसों के किरायों में बुजुर्गों को 50% की छूट दी जाएगी। वहीं मजदूरों और रेहड़ी पटरी वालों के लिए मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना का ऐलान किया गया है। सरकार ने महिलाओं की सुरक्षा को भी प्राथमिकता दी है। हर जिले में एंटी रोमियो स्क्वाड का गठन किया जाएगा। वहीं 174 थाने में वीमेन हेल्प डेस्क स्थापित की जाएगी। छेड़छाड़ के मामले रोकने के लिए जगह-जगह सीसीटीवी कैमरे भी लगवाए जाएंगे। लाडली सुरक्षा योजना भी शुरू की जाएगी। एग्रीकल्चर इंफ्रा मिशन के लिए 2000 करोड़। वित्त मंत्री दीया कुमारी ने बजट पेश करते हुए ऐलान किया कि 2000 करोड़ का कृषि क्षेत्र के लिए राजस्थान एग्रीकल्चर कोष बनेगा। 20,000 फॉर्म पौंड, 10,000 किमी सिंचाई पाइपलाइन, 50,000 किसानों के लिए तारबंदी जैसे कार्य कराए जाएंगे। इसके अलावा 5,000 किसानों के लिए वर्मी कंपोस्ट, फूड पार्क और हार्टिकल्चर हब बनेंगे। 500 कस्टमर हायरिंग सेंटर और ड्रोन जैसी नई तकनीक भी उपलब्ध कराई जाएगी। पीएम किसान सम्मान निधि में 2000 रुपए की बढ़ोतरी। पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत अब तक किसानों को 3 किस्तों में सालाना 6000 रुपए का भुगतान किया जाता था। वित्त मंत्री दीया कुमारी ने बजट पेश करते हुए घोषणा की कि अब किसानों को 6000 की जगह सालाना 8000 रुपए मिलेंगे। इसके लिए सरकार ने 1400 करोड़ रुपए का वार्षिक बजट पास किया है। 1 लाख तक ब्याज मुफ्त लोन। वित्त मंत्री ने कहा है कि हमारी सरकार प्रदेश में गोवंश संरक्षण के साथ ही ऐसे परिवारों को सहायता देने के लिए सभी आवश्यक कदम उठाएगी। ग्रामीण अंचल में निवास करने वाले परिवार कृषि के साथ साथ डेयरी उत्पादन पर भी अत्यधिक निर्भर है। इसी दृष्टि से डेयरी से संबंधित गतिविधियों और गोवंश शेड का निर्माण कराने के लिए वह उपकरण के लिए एक लाख रुपए तक का ब्याज मुफ्त शॉर्ट टर्म लोन उपलब्ध कराने के लिए किसान क्रेडिट कार्ड की तर्ज पर गोपाल क्रेडिट कार्ड योजना प्रारंभ करने का ऐलान कर रही है। इस योजना के तहत पहले फेज में पांच लाख गोपालक परिवारों को कर्ज दिया जाएगा। मिलेट्स का उत्पादन बढ़ाएगी सरकार। मिलेट्स का उत्पादन बढ़ाने के लिए आगामी वर्ष 12 लाख किसानों को मक्का, 8 लाख किसानों को बाजरा, 7 लाख किसानों को सरसों, 4 लाख किसानों को मूंग एवं 1 लाख किसानों को ज्वार के उच्च गुणवत्ता के बीज उपलब्ध कराए जाना प्रस्तावित है। 25 लाख ग्रामीणों को नल से जल। वित्त मंत्री दीया कुमारी ने विधानसभा में राजस्थान का बजट पेश करते हुए कहा कि आगामी वर्षों में 25 लाख ग्रामीण घरों में नल से जल उपलब्ध करवाया जाएगा। इस कार्य हेतु लगभग पंद्रह हजार करोड़ रुपए व्यय किए जाना प्रस्तावित।